आधुनिक हवाई जहाज़ वास्तव में इंजीनियरिंग के आश्चर्यजनक चमत्कार हैं। वे हवा में मौजूद बिजली का सामना करते हैं, जो बहुत ही तेज और अनप्रेडिक्टेबल होती है, और हवाई जहाज़ बहुत ही जटिल दाव पेच अपनाकर अपनी उड़ान पूरी करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि पायलट ये कठिन काम कैसे करते हैं, या एक पायलट जब कुछ कंट्रोल्स चलाता है तो हवाई जहाज़ में क्या हो रहा होता है? इस वीडियो में हम पता लगाएँगे कि हवाई जहाज़ कैसे उड़ता है और कैसे पायलट तार्किक और आसान तरीके से हवाई जहाज़ को कंट्रोल करते हैं। हम सिम स्केल को धन्यवाद देना चाहेंगे कि उन्होंने हमें अपना सीएफडी सपोर्ट दिया और इस वीडियो को ज्ञानवर्धक बनाने में हमारी मदद की। सबसे पहले हम आधुनिक हवाई जहाज़ के विंग्स और टेल्स पर करीब से नज़र डालते हैं। गौर करने वाली बात है कि ये एक अकेले ठोस टुकड़े के नहीं बने हैं। हवाई जहाज़ के विंग्स और टेल्स में कई गति करने वाले हिस्से होते हैं। एक पूरे विंग और इसके अलग-अलग हिस्सों में सबसे ज़्यादा दिलचस्प बात यह होती है कि ये द्रव्य यांत्रिकी या फ्लूइड मैकेनिक्स के अनुसार एक विशेष आकार बनाते हैं, जिसे एयरफॉइल शेप या विमान पतवार का आकार कहते हैं। इस सरल आकार के पीछे की भौतिकी को समझकर आप हवाई जहाज़ की कार्यप्रणाली को अच्छी तरह समझ पाएँगे। आइए एयरफॉइल के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं। एक एयरफॉइल जब हवा के साथ उड़ता है तो लिफ्ट फोर्स पैदा होती है। इसी लिफ्ट फोर्स के कारण हवाई जहाज़ उड़ता है। हवाई जहाज़ को ऊपर उठाने वाला ये बल कैसे पैदा होता है? जैसा कि दिखाया गया है, एयरफॉइल डाउन वॉश पैदा करता है। इसके कारण एयरफॉइल के ऊपर और नीचे के दबाव में अंतर पैदा होता है और हवाई जहाज़ को ऊपर उठाने वाला बल उत्पन्न होता है। सिमस्केल सॉफ्टवेयर का प्रयोग करके किए गए ऊँची गुणवत्ता वाले सीएफडी विश्लेषण में ये तथ्य साफ़ तौर पर देखा जा सकता है। एयरफॉइल तकनीक के बारे में अधिक जानकारी पाने के लिए एयरफॉइल पर हमारा विस्तृत वीडियो देखें। आमतौर पर एंगल ऑफ़ अटैक जितना ऊँचा होगा, डाउन वॉश भी उतना ही अधिक होगा और इसीलिए लिफ्ट फोर्स भी अधिक होगा। हवा की अधिक तेज गति भी लिफ्ट फोर्स को काफ़ी हद तक बढ़ा देती है। रोचक बात यह है कि मानव सभ्यता की पहली सफल उड़ान के दौरान उड़ान भरने वाले राइट बंधुओं ने भी इसी एयरफॉइल सिद्धांत का प्रयोग किया था। हालाँकि उनके एयरफॉइल घुमावदार आकार के थे, फिर भी वे पर्याप्त डाउनवॉश उत्पन्न कर सकते थे। खास तौर पर उनके जहाज़ में दो ऐसे एयरफॉइल थे। एयरफॉइल के आकार को इस तरह बदलना लिफ्ट फोर्स को बढ़ाने का एक और तरीका हो सकता है। आकार में ये बदलाव निश्चित रूप से डाउनवॉश और विंग के क्षेत्रफल को भी बढ़ा देगा, इसलिए लिफ्ट भी बढ़ जाएगा। संक्षेप में कहें तो ये तीन तकनीकें एयरफॉइल के लिफ्ट को बढ़ाती हैं। आइए एयरफॉइल के बारे में इस जानकारी को हवाई जहाज़ पर लागू करके देखते हैं। अगर हम फ्लैप और स्लैट को सक्रिय कर देते हैं तो ये डाउनवॉश को और लिफ्ट को बढ़ा देता है।
हवाई जहाज़ के पीछे की पतवार ऊपर और नीचे गति कर सकती है और इसी कारण से लिफ्ट फोर्स घटता या बढ़ता है। हवाई जहाज़ की टेल पर आप दो जुड़ी हुई इकाइयाँ देख सकते हैं, एक तो पतवार और दूसरा एलिवेटर्स। एलिवेटर्स को व्यवस्थित करके आप टेल पर लगने वाले लंबवत बल को नियंत्रित कर सकते हैं। पतवार को व्यवस्थित करके क्षैतिज बल को नियंत्रित कर सकते हैं। आइए अब इस वीडियो के सबसे रोचक हिस्से पर आते हैं, विंग से जुड़े यंत्रों को व्यवस्थित करके हवाई जहाज़ को नियंत्रित करना। आइए हवाई जहाज़ की उड़ान भरने से शुरुआत करते हैं। ज़मीन से हवाई जहाज़ को ऊपर उठाने के लिए कई तकनीकों का प्रयोग करके लिफ्ट फोर्स बढ़ाना पड़ता है और ये भी ध्यान रखना होता है कि ये लिफ्ट फोर्स गुरुत्वाकर्षण के खिंचाव से अधिक हो। पायलट इन तीनों तकनीकों का प्रयोग सफल उड़ान भरने के लिए करते हैं। पहले इंजनों पर दबाव बढ़ाकर हवाई जहाज़ की गति बढ़ाई जाती है। हवाई जहाज़ की गति में आवश्यक तेज़ी लाने के बाद पायलट पंख पर लगे फ्लैप और स्लैट को सक्रिय कर देता है। फिर जैसा दिखाया गया है, हवाई जहाज़ की टेल एक ओर झुक जाती है और हवाई जहाज़ के एयरफॉइल का एंगल ऑफ़ अटैक बढ़ जाता है। इसके कारण लिफ्ट अचानक ही बढ़ जाता है और हवाई जहाज़ अचानक ही हवा में ऊपर उठ जाता है। आमतौर पर उड़ान भरने के लिए एंगल ऑफ़ अटैक को 15 डिग्री रखा जाता है। हम यहाँ इंजन की थ्रस्ट के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन इंजन में थ्रस्ट कैसे पैदा होता है? आधुनिक हवाई जहाज़ में इस उद्देश्य के लिए एक विशेष प्रकार का इंजन प्रयोग में लाया जाता है, जिसे टर्बोफैन इंजन कहते हैं। इसमें पंखे की प्रतिक्रिया और एग्जॉस्ट का प्रतिक्रियात्मक बल ज़रूरी थ्रस्ट फोर्स पैदा करता है। अधिक इंजन जलाकर पायलट और अधिक थ्रस्ट प्राप्त कर सकता है। हवाई जहाज़ का ईंधन उसके विंग्स में सहेजा जाता है। उड़ान भरने के बाद हवाई जहाज़ के ऊपर उठने का वक्त आता है। जब तक इंजन का थ्रस्ट उसके ड्रैग से अधिक होगा, हवाई जहाज़ की गति बढ़ती जाती है। जितनी अधिक गति होगी, उतना ही अधिक लिफ्ट फोर्स होगा। इसके कारण हवाई जहाज़ ऊपर उठता रहेगा। जब हवाई जहाज़ सही उड़ान के स्तर पर पहुँच जाता है, तब गति में कोई बढ़ोतरी नहीं होती, न ही ऊंचाई में कोई बदलाव होता है। तब आप देख सकते हैं कि थ्रस्ट का मान ड्रैग के बराबर होगा और हवाई जहाज़ का भार उसके लिफ्ट के बराबर होगा। आइए अब सबसे महत्वपूर्ण हिस्से के बारे में चर्चा करते हैं। हवाई जहाज़ अपनी दिशा कैसे बदलता है? आप सोचते होंगे कि केवल पतवार को व्यवस्थित करके आप ऐसा कर सकते हैं। ये पतवार एक क्षैतिज बल पैदा करती है और ये बल हवाई जहाज़ को घुमा सकता है, लेकिन इस तरह सीधे दिशा बदलने से यात्रियों को परेशानी होगी और यह व्यवहारिक तरीका नहीं है।
जैसा यहाँ दिखाया गया है, मोड़ लेने के लिए आपको केंद्र की ओर जाने वाला बल चाहिए होगा। आइए देखते हैं पायलट केंद्र की ओर जाने वाला बल कैसे प्राप्त करते हैं। पायलट पीछे की पतवार को ऊपर उठाते हैं और अन्य पतवार नीचे की ओर जाते हैं। उनके बीच लिफ्ट फोर्स का अंतर हवाई जहाज़ को आगे बढ़ाएगा। चलते समय लिफ्ट लंबवत नहीं होता। लिफ्ट का क्षैतिज हिस्सा हवाई जहाज़ को थामे रखता है। इस तरह पायलट हवाई जहाज़ को किसी भी दायरे में घुमा सकता है, जो कि चक्कर के कोण और हवाई जहाज़ की गति पर निर्भर करता है। लेकिन हवाई जहाज़ को थामने की इस तकनीक के अपने नुकसान हैं। जब आप पीछे की पतवार को ऊपर रखते हैं और अन्य को नीचे रखते हैं, विंग्स पर बनने वाले ड्रैग फोर्स अलग अलग होते हैं। इस घटना को विपरीत विचलन या एडवर्स यॉ कहते हैं। इस एडवर्स यॉ से बचने के लिए सभी पतवारों को एक साथ चलाया जाना चाहिए। पायलट जिस तरह विंग से जुड़े अलग अलग यंत्रों और पूरे हवाई जहाज़ को नियंत्रित करता है, उसे इस एनिमेशन में दर्शाया गया है। व्यवहार में एक कंट्रोल कंप्यूटर द्वारा एक फ्लाई बाय वायर प्रणाली का प्रयोग करके इन सारे विंग से जुड़े यंत्रों को नियंत्रित किया जाता है। हवाई जहाज़ को उतारने के लिए पायलट थ्रस्ट को कम कर देता है और हवाई जहाज़ के आगे की नोक को नीचे की ओर रखता है। आप देख सकते हैं कि ये ऊपर उठाने के लिए किए जाने वाले कार्य के ठीक विपरीत होता है। जैसे जैसे हवाई जहाज़ की गति कम होती है, वो उतरने के लिए तैयार हो जाता है। ये यंत्र ड्रैग को बढ़ा देते हैं। ड्रैग को और अधिक बढ़ाने के लिए विंग पर लगा यंत्र, जिसे स्पॉइलर कहते हैं, को सक्रिय कर दिया जाता है। रुकने की दूरी को कम करने के लिए पायलट एक और युक्ति अपनाता है, जिसे रिवर्स थ्रस्ट कहते हैं। यहाँ इंजन के कवर पूरी तरह खुल जाते हैं और जो हवा पीछे की ओर जानी चाहिए, उसे जबरन आगे की ओर धकेला जाता है। इससे अपने आप रिवर्स थ्रस्ट बनता है और हवाई जहाज़ को रोकना और आसान हो जाता है। इस वीडियो में जो सीएफडी का उदाहरण हमने देखा, उसे सिमस्केल ने बनाया है, जो एक शक्तिशाली क्लाउड कंप्यूटिंग पर आधारित एफईए और सीएफडी सॉफ्टवेयर है। अपने सामान्य लैपटॉप या कंप्यूटर के ज़रिए जटिल सीएफडी विश्लेषण करने के लिए आप सिमस्केल पर एक मुफ़्त कम्युनिटी खाता बना सकते हैं और इसे आजमा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए विवरण देखें। धन्यवाद।